हेलो my dear student, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है Roshan Sah Studypoint पे। आज हम क्लास 11 के Physical Education के चैप्टर नंबर 5 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देख-, देखने वाले हैं। और ये इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। अगर आप लोगों ने चैप्टर को नहीं भी पढ़ा है तो भी अगर ये वीडियो आप लोग देख सकते, देख लेते हैं अगर, तो आपका चैप्टर नंबर जो 5 है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा एंड आपको जो उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो भी पता चल जाएंगे। और साथ ही साथ आपको पता चल जाएगा कि किस क्वेश्चन में किस प्रकार के कौन-कौन से टॉपिक आएंगे जिनको आप इजीली एग्जाम में डिफाइन कर पाएंगे। तो इसमें मैंने आंसर्स भी आपको प्रोवाइड कराए हैं ताकि आप लोगों को कोई कन्फ्यूज़न ना हो, कोई परेशानी ना हो, इसीलिए। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो है, कल इनमें से पक्का कोई ना कोई 2 से 3 क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में ज़रूर आएंगे। अगर आप लोग इसको कर लेते हैं तो आपका चैप्टर नंबर 5 बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 है आपका शारीरिक पुष्टि की परिभाषा लिखिए। अब आप सभी जानते हैं कि जो आपका चैप्टर नेम है वो सुयोग्यता, जीवन शैली और शारीरिक पुष्टि से संबंधित ही है। तो इसीलिए इस चैप्टर का जो शुरुआती जो टॉपिक है शारीरिक पुष्टि, तो सबसे पहले आप लोगों को शारीरिक पुष्टि का अर्थ पता होना चाहिए। शारीरिक पुष्टि का अर्थ होता है कि एक व्यक्ति के बिना थकावट के दैनिक कार्य करने की जो योग्यता होती है, इससे अधिक खेल क्रियाओं में भाग लेने और आकस्मिक घटनाओं का सामना करने के लिए काफ़ी ऊर्जा रहती है। यानी कि जो शारीरिक पुष्टि है वो यह श-, जो शारीरिक पुष्टि है वो एक व्यक्ति के बिना थकावट के दैनिक कार्य करने की योग्यता है। मतलब इसमें क्या होता है, जो व्यक्ति होता है वो बिना थके अपना दैनिक कार्य कर सकता है और इससे अधिक खेल क्रियाओं में भाग ले सकता है। मतलब वो अपना दैनिक कार्य तो कर लेगा, साथ ही साथ वो अन्य जो खेल क्रियाएं होती हैं, जो स्पोर्ट्स होता है, उसमें भी वो पार्टिसिपेट करता है, कर सकता है और आकस्मिक जो घटनाएं हैं उनका सामना करने के लिए भी काफ़ी वो तैयार रहता है। तो आपको एक चीज़ याद रख-, रखनी है, शारीरिक पुष्टि मतलब फिज़िकल फिटनेस। तो फिज़िकल फिटनेस का मतलब होता है कि एक व्यक्ति के बिना थके किसी काम को करना, इसके अतिरिक्त वो खेल क्रियाओं में भी भाग ले रहा है और साथ ही साथ जो आकस्मिक जो घटनाएं हैं वो उनका भी सामना कर पाने की जो क्षमता होती है या जो ऊर्जा होती है उसे हम शारीरिक पुष्टि या फिज़िकल फिटनेस कहते हैं। तो आप ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीट हुआ है काफ़ी टाइम और ये आपसे पक्का इसकी डेफिनेशन पूछ ली जा सकती है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है लचक को परिभाषित करें। तो लचक आप जानते हैं, लचक यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी।
आपको इसमें लचक की परिभाषा देनी है जो आपकी बुक में दी हुई है। तो आपकी बुक के अकॉर्डिंग किसी व्यक्ति के शरीर के जोड़ों की जो गतियाँ होती हैं, मतलब किसी व्यक्ति के शरीर के जोड़ों की गतियों के विस्तार को लचक कहते हैं। आप सभी जानते हैं हमारे शरीर में कई प्रकार के जॉइंट्स होते हैं, तो उन जोड़ों की जो गति होती है उसका जो विस्तार होता है उसको लचक कहते हैं। आपने देखा होगा जिनकी बॉडी में ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी या ज़्यादा लचक होती है, मतलब बहुत अत्यधिक लचक होती है, तो वो बहुत आसानी से मूव कर सकते हैं। बहुत आसानी से आपने देखा होगा ना, काफ़ी सारे कुछ ऐसे कठिन आसन्स भी होते हैं जिसमें लचक की आवश्यकता होती है। तो कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनकी लचक जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा उनकी बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी होती है, जिसके कारण वो कई सारी जो चीज़ें हैं वो कर सकते हैं आसानी से। और ये इसका मुख्य कारण क्या होता है कि जो शरीर के जो जोड़ होते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा जब हम को, आ, कोई भी क्रिया करते हैं तो उसमें हमारे शरीर के जोड़ जो हैं वो एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और जो उनकी गति होती है। तो कई बार क्या होता है, कुछ हम ऐसे भी चीज़ें कर लेते हैं जिससे हमारे शरीर पर उसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ जाता है। तो आपको एक चीज़ याद रखनी है कि किसी व्यक्ति के शरीर के जोड़ों की जो गतियाँ होती हैं, ठीक है, गति का जो विस्तार होता है उसको हम लचक कहते हैं। शरीर के जोड़ों के अधिकतम विस्तार, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा विस्तार के साथ गति की जो क्षमता होती है उसको लचक कहते हैं। और जो लचक होती है वो मांसपेशियों की लंबाई, जोड़ों की संरचना, कंडराव तथा जो लीगा लिगामेंट्स होते हैं, इन कारकों से निर्धारित होती है। अगर हम बात करें लचक की, तो केवल अधिक लचक वाला व्यक्ति ही अपने कार्य को ज़्यादा आसानी से और कुशलतापूर्वक तथा बेहतर आकर्षक ढंग से कर सकता है। कई बार आपने देखा होगा जो लचक है वो हमारे चोटों से बचाव में भी कई बार बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। तो इस प्रकार से आप लोग लचक के बारे में बता सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुयोग्यता का अर्थ बताइए। सुयोग्यता का तात्पर्य किसी व्यक्ति की क्षमता से है जिसके द्वारा वह एक अच्छा जीवन व्यतीत करता है। सुयोग्यता का मतलब होता है वेलनेस। तो सुयोग्यता का तात्पर्य किसी व्यक्ति की क्षमता से है जिसके द्वारा वह एक अच्छा जीवन व्यतीत करता है। अब हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, सुयोग्यता के विभिन्न घटकों का विस्तार से वर्णन करें। तो आप सभी जानते हैं सुयोग्यता के विभिन्न घटक। हमने अभी थोड़ी देर पहले ही बात की, सुयोग्यता मतलब कि व्यक्ति की वह क्षमता जिसके द्वारा जो व्यक्ति होता है वो एक अच्छा और संतुलित जीवन व्यतीत करता है। यानी कि आप सभी जानते हैं कि हम कोई भी काम करते हैं उसमें एक जो क्षमता होती है वो एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। तो यदि व्यक्ति किसी कार्य को करने में सक्षम है तो वो अपने दैनिक कार्यों को तथा भविष्य में आने वाले कार्यों को आसानी से कर सकता है। इससे क्या होगा कि वो अपना जीवन साथ ही साथ जीवन भी अच्छा कर मतलब उसका जो लाइफ है वो भी अच्छे से व्यतीत होगा एंड कहीं ना कहीं स्टेबल होगा, संतुलित। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कि सुयोग्यता।
अगर हम सुयोग्यता के घटकों की बात करें तो पहला जो इसका घटक है वो है शारीरिक योग्यता। शारीरिक सुयोग्यता यानी कि फिजिकल वेलनेस। शारीरिक सुयोग्यता का तात्पर्य किसी व्यक्ति की शरीर की अच्छी आकृति, स्वास्थ्य, शारीरिक भार, संतुलित और पौष्टिक भोजन, पर्याप्त नींद और आराम तथा नियमित रूप से व्यायाम के द्वारा लंबे समय तक युवा अभ्यास को बनाए रखने से है। ठीक है, मतलब इसमें अगर हम बात करें तो पूरा आपका जो शरीर है कि आपके शरीर की आकृति, आपका जो शरीर का स्वस्थ भार है, संतुलित और पौष्टिक भोजन, पर्याप्त नींद और आरामदायक तथा नियमित रूप से जो आप व्यायाम करते हैं और उस व्यायाम को आप कितना डेली लाइफ में लंबे समय तक युवा अभ्यास को बनाए रखने से है। तो पहला इसका घटक है शारीरिक सुयोग्यता। ठीक है, उसके बाद है सामाजिक सुयोग्यता। यदि हम सामाजिक सुयोग्यता की बात करें तो सामाजिक सुयोग्यता का मतलब होता है कि किसी व्यक्ति द्वारा समाज के अन्य लोगों के साथ अच्छे संबंध स्थापित करने की जो योग्यता होती है उसे हम सामाजिक सुयोग्यता कहते हैं। उसके बाद तीसरा जो इसका घटक है वो है भावनात्मक सुयोग्यता, इमोशनल वेलनेस। तो भावनात्मक सुयोग्यता का तात्पर्य है कि व्यक्ति द्वारा अपने दैनिक जीवन यापन के दौरान जो हमारे आ, हमारी जो भाव होते हैं, हँसी हंस हँसी खुशी तथा मौज मस्ती के साथ साथ तनाव और मानसिक दबाव रहित जीवन व्यतीत करने से है। मतलब इसमें क्या है, आप तभी सुयोग्य रह सकते हैं जब आप, आपने देखा होगा ना कई बार हम बहुत ज़्यादा जब हम परेशान होते हैं, जब हम स्ट्रेस फील कर रहे होते हैं तो हम पूरा टाइम उसी में लगा देते हैं। और जब हम बहुत खुश होते हैं तो हम इतने खुश हो जाते हैं कि हम बाकी सारी चीज़ों को छोड़कर हम केवल उस खुशी को सेलिब्रेट करने लगते हैं। तो मन भावनात्मक सुयोग्यता यही कहता है कि आपको बैलेंस बना के चलना है। उसके बाद है आध्यात्मिक सुयोग्यता, स्पिरिचुअल वेलनेस। आध्यात्मिक सुयोग्यता का मतलब होता है कि व्यक्ति के आध्यात्मिक तथा जो आंतरिक या हम बोल सकते हैं आत्मिक रूप से शांत होना। क्योंकि आपने देखा होगा अगर आप आपके पास सभी चीज़ें हैं, मान लीजिए आप शारीरिक रूप से सही हैं, सामाजिक रूप से सही हैं, भावनात्मक रूप से भी सही हैं, परंतु ये आप आत्मिक रूप से या आंतरिक रूप से अगर आप शांत नहीं हैं, यदि आप संतुष्ट नहीं हैं, तो कहीं ना कहीं आपको ये चीज़ अफेक्ट करेगी। तो आध्यात्मिक सुयोग्यता यही कहता है कि व्यक्ति को आंतरिक और आत्मिक रूप से शांत होना चाहिए। ठीक है, फिर पोषण संबंधी सुयोग्यता यानी कि न्यूट्रिशनल वेलनेस। तो इसका मतलब होता है कि व्यक्ति को संतुलित, पौष्टिक तथा स्वास्थ्यवर्धक आहार के सेवन द्वारा अधिक से अधिक ऊर्जा को प्राप्त करना चाहिए। मतलब व्यक्ति को ऐसा आहार ग्रहण करना चाहिए जिससे जो उसकी ऊर्जा है वो अधिक से अधिक बढ़ सके। फिर है बौद्धिक सुयोग्यता, इंटेलेक्चुअल वेलनेस। इंटेलेक्चुअल वेलनेस का मतलब होता है कि व्यक्ति द्वारा विभिन्न कठिन परिस्थितियों में सभी जो विकल्प होते हैं, सभी विकल्पों का तर्क संगत आकलन करें और उचित निर्णय की जो योग्यता होती है। मतलब इसमें क्या है कि आपको, आप दे, आपने देखा होगा कई बार हम बहुत सारे प्रॉब्लम्स में, क्योंकि मनुष्य का जीवन है तो परेशानियों का आना तो एक लाजमी बात है, इसीलिए तो ये बौद्धिक सुयोग्यता कहता है कि आपको कठिन से कठिन परिस्थितियों में जितने भी आपके पास विकल्प हैं, सभी विकल्पों का तर्कसंगत आकलन करना है और आकलन करने के बाद आपको उचित लेना, उचित निर्णय लेना है और उचित लेने, निर्णय लेने की जो योग्यता होती है उसे ही हम बौद्धिक सुयोग्यता कहते हैं। तो आप ये देख सकते हैं, ये कुल छः कम कंपोनेंट्स हैं या घटक हैं सुयोग्यता के। तो अगर लंबा क्वेश्चन आता है तो आप छः लिख सकते हैं, तीन मार्क्स का है तो आप तीन से चार आसानी से इसमें से कोई भी लिख सकते हैं। बस आपको इतना याद रखना है, जहाँ पे शारीरिक की बात की जाए तो आपको बताना है कि इसका मतलब है कि व्यक्ति को अपनी आकृति, अपनी शारीरिक जो योग्यता है उसको बनाए रखना चाहिए, इस प्रकार से। अगला क्वेश्चन है हमारा, शारीरिक पुष्टि को प्रभावित करने वाले कारकों को संक्षेप में लिखें। तो शारीरिक पुष्टि को जो कारक प्रभावित करते हैं, यानी कि जो फिजिकल फिटनेस होती है, उसको कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं। अगर हम अपनी बात करें तो आप अगर फिजिकल, फिजिकली फिट हैं तो सबसे पहले कौन-कौन से ऐसे कारक हैं जो उसको प्रभावित करेंगे। पहली बात तो नियमित व्यायाम। अगर आप नियमित रूप से व्यायाम करते हैं तो आपकी जो शारीरिक पुष्टि है या जो सुयोग्यता है उसमें सुधार लाया जा सकता है। लेकिन अगर आप लोग नियमित रूप से व्यायाम नहीं करते हैं या जो लोग भी नहीं करते हैं, तो आपने देखा होगा ना कई बार एक दिन किया दूसरे दिन नहीं किया, तो इससे क्या होगा, जो शारीरिक पुष्टि और जो शारीरिक सुयोग्यता है उसमें कमी आ जाएगी। तो पहला कारक है नियमित व्यायाम, यानी कि उसको रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। उसके बाद है प्रशिक्षण की मात्रा, यानी कि अमाउंट ऑफ ट्रेनिंग, कि कितनी ज़्यादा ट्रेनिंग देनी है। कई बार होता है ना, आपने देखा होगा कि हम बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ की ट्रेनिंग ले लेते हैं, ठीक है, हमें नहीं पता होता, मतलब हम इतना ज़्यादा प्रशिक्षण ले लेते हैं जो हमारी बॉडी के लिए भी प्रतिकूल होता है, हमारे लिए भी। तो उससे क्या होता है, उससे हमारी जो एक्स रेगुलर एक्सरसाइज है वो कहीं ना कहीं अफेक्ट होती है, उससे हमारी बॉडी अफेक्ट होती है, हमारे जो ऑर्गन्स हैं वो अफेक्ट होते हैं। तो इसीलिए व्यक्ति को प्रशिक्षण की जो मात्रा है उसको ध्यान में रखते हुए लेना चाहिए। फिर है आयु। अगर आयु की बात करें तो कम उम्र में शारीरिक परिपक्वता के अभाव के कारण शारीरिक पुष्टि का जो स्तर होता है वो कम होता है, जबकि वयस्क अवस्था में शारीरिक पुष्टि अपने चरम स्तर पर होती है। तो आयु में वृद्धि के साथ साथ जो शारीरिक पुष्टि होती है उसमें गिरावट आनी शुरू हो जाती है, क्योंकि शरीर की जो पेशी होती हैं और जो लिगामेंट्स होते हैं वो अधिक बल सहन करने और शक्ति को लगाने में उतने समर्थ नहीं रह जाते। तो आयु भी जो, जो आयु है वो भी एक शारीरिक पुष्टि को प्रभावित करने वाले कारकों में से एक है, क्योंकि आपने देखा होगा अगर किसी मतलब इन्होंने उदाहरण दिया है कि जो वयस्क होता है मतलब शारीरिक कम उम्र का जो व्यक्ति है, अगर वो शारीरिक तौर पर कोई ऐसी एक्सरसाइज करता है तो उसके जो बॉडी है उस पर वो अफेक्ट करेगी। वहीं अगर क्योंकि उसकी जो मांसपेशियाँ हैं वो इतनी ज़्यादा डेवलप नहीं हुई हैं जितनी एक वयस्क व्यक्ति की हुई हैं, ठीक है। उसके बाद है बीमारी। अब आप सभी जानते हैं बीमारी तो चाहे हम बहुत सारी चीज़ों को तो अफेक्ट करता ही करता है, साथ में जो शारीरिक पुष्टि है उसको भी प्रभावित करता है। अक्सर क्या होता है ना, बीमारियों, शारीरिक अपंगता या मानसिक रोगों के कारण भी जो व्यक्ति होते हैं उनकी शारीरिक पुष्टि होती है और जो सुयोग्यता होती है उस पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। मान लीजिए कोई व्यक्ति काफ़ी लंबे समय से किसी आ, कोई ट्रेनिंग, कोई जिम कर रहा है, कोई एक्सरसाइज कर रहा है, बट कुछ समय बाद अगर वो किसी बीमारी से ग्रस्त हो जाता है, कभी उसका आ, कुछ प्रॉब्लम हो जाए उसके साथ, तो आप देख सकते हैं वो जब वो तो जो शारीरिक एक्सरसाइज वो कर रहा था वो तो रुकेगा ही रुकेगा, साथ में क्या होगा उसकी जो शारीरिक पुष्टि है, फिजिकल जो फिटनेस है उस पर प्रभाव दिखेगा उसका। उसके बाद है जलवायु। आप सभी ने अक्सर देखा होगा कि जो ठंडी जलवायु में रहने वाले जो व्यक्ति होते हैं, ठीक है, उसमें क्या होता है, ठंडी जलवायु में रहने वाले जो व्यक्ति होते हैं उनकी शारीरिक पुष्टि और जो सुयोग्यता होती है वो गर्म जलवायु में रहने वाले व्यक्तियों की तुलना में अधिक होती है। तो आप सभी जानते हैं कि जो ठंडी जलवायु में लोग रहते हैं उनकी शारीरिक पुष्टि और सुयोग्यता काफ़ी अधिक होती है। उसके बाद तो ये चीज़ भी प्रभावित करती है। फिर आसन संबंधी विकृतियाँ, ठीक है, मतलब पोस्चरल जो डिफॉर्मिटीज़ होती हैं, जैसे किसी भी प्रकार की जो शारीरिक विकृतियाँ हैं, विकृतियाँ या फिर विकृतियों से ग्रस्त जो व्यक्ति है उसकी शारीरिक पुष्टि का जो स्तर है वो एक सामान्य व्यक्ति की अपेक्षा कम होता है, क्योंकि क्योंकि उसको पोस्चरल डिफॉर्मिटीज़ है ना, तो उसको वो तो ठीक प्रकार से कर नहीं पाएगा, तो जो उसकी जो फिजिकल फिटनेस है वो इससे कहीं ना कहीं प्रभावित होगी, क्योंकि वो एक सामान्य व्यक्ति से अलग है। तो आप देख सकते हैं नियमित व्यायाम, प्रशिक्षण की मात्रा, आयु, बीमारी, जलवायु और आसन की आसन संबंधी विकृतियाँ, ये सभी शारीरिक पुष्टि को प्रभावित करने वाले कारकों में से एक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, स्वास्थ्य के घटकों के विषय में लिखें। इसमें आपको स्वास्थ्य के घटक के बारे में बताना है। तो पहले आप स्वास्थ्य के बारे में बताएंगे, फिर उसके घटकों के बारे में। तो पहला इसका घटक है हृदय संबंधी सुयोग्यता। तो ये जो है कार्डियो रेस्पिरेटरी फिटनेस जो है आ, सबसे पहला हृदय संबंधी सुयोग्यता। इसमें क्या होता है, इसमें हृदय श्वसन सुयोग्यता, परिसंचरण तंत्र और श्वसन तंत्र की एक ऐसी योग्यता है जो किसी भी शारीरिक क्रिया को करने के लिए ऊर्जा उपलब्ध कराने का कार्य करती है। तो पहली योग्यता क्या है? अगर हम बात करें हृदय श्वसन योग्यता की, तो ये एक ऐसी योग्यता है जो व्यक्ति को ऊर्जा या फिर ईंधन उपलब्ध कराती है, ठीक है। और जैसे आपने देखा होगा ना, कई बार साइकिलिंग चला, साइकिल चलाना और बहुत सारे ऐसे स्पोर्ट्स हैं, तो इन क्रियाओं की जो तीव्रता होती है, तीव्रता को धीरे धीरे ही बढ़ाना चाहिए। उसके बाद है मांसपेशीय शक्ति, मस्क्यूलर स्ट्रेंथ। तो दूसरा जो घटक है वो है मस्क्यूलर स्ट्रेंथ। मांसपेशीय शक्ति वह योग्यता है जो कोई शारीरिक क्रिया करते समय बल लगाने पर प्रकट होती है। मांसपेशियों को और अधिक सुदृढ़ बनाने के लिए किसी प्रतिरोध के विरुद्ध कार्य करना चाहिए, जैसे वजन उठाना या गुरुत्वाकर्षण बल के विपरीत कार्य करना या तेजी से सीढ़ियाँ चढ़ना इसमें शामिल है। फिर है आपका अगला घटक मांसपेशियों की सहन क्षमता, मस्क्यूलर इंड्योरेंस। तो जो इंड्योरेंस होता है या जो सहन क्षमता होती है, उसका मतलब होता है कि बिना थके किसी काम को लगातार करना, ठीक है। बिना थके किसी काम को जब हम लगातार करते हैं उसे हम सहन क्षमता कहते हैं। तो जैसे चलना, जॉगिंग करना, साइकिलिंग, नृत्य, इन सारे काम को करने से क्या होता है, हमारी जो मांसपेशीय जो सहन क्षमता है उसमें वृद्धि होती है। उसके बाद शारीरिक बनावट, बॉडी कॉम्पोजिशन। तो हमारा जो शरीर है वो मांसपेशियों, हड्डियों, वसा, प्रोटीन और अन्य महत्वपूर्ण तंत्रों के उचित अनुपात से बना है, आप सभी जानते हैं। लेकिन शारीरिक सुयोग्यता और स्वास्थ्य की अगर हम बात करें या स्वस्थ भार, शारीरिक भार बनाए रखने में हमारी शारीरिक बनावट का महत्वपूर्ण योगदान होता है। आप सभी जानते हैं, आप शारीरिक रूप से सुयोग्य तभी हो सकते हैं या स्वस्थ तभी हो सकते हैं जब आपकी शारीरिक रचना जो है वो ठीक है। लास्ट जो हमारा कंपोनेंट्स है वो है लचक। तो लचक यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी। तो व्यक्ति के शरीर के जोड़ों की गतियों के विस्तार को हम लचक कहते हैं। मतलब जो व्यक्ति के जोड़ होते हैं उनकी जो गति होती है, मतलब वो कितना उनकी जो गति कितना विस्तार कर सकती है उसे हम लचक कहते हैं। और जो ये लचक है वो स्वास्थ्य संबंधी सुयोग्यता का एक महत्वपूर्ण घटक है, ठीक है। तो पर्याप्त शारीरिक लचक विभिन्न प्रकार की चोटों से बचाने में मदद करती है। आपने, मैंने बताया आपको कि कोई व्यक्ति जितना ज़्यादा फ्लेक्सिबल होगा, जितनी ज़्यादा उसकी जो बॉडी है फ्लेक्सिबल होगी, वो उतना ज़्यादा उसको चोट लगने का जो खतरा है वो कम हो जाता है। और शारीरिक लचक को बढ़ाने के लिए ऐसी क्रियाएँ करनी चाहिए जो मांसपेशियों की लंबाई में वृद्धि करती हैं, जैसे कि तैराकी और आधारभूत जो स्ट्रेचिंग होती है, ये सारी क्रियाएँ आप कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका तैयार हो गया है। इसमें ये सभी पॉइंट्स आएंगे, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आप लोगों को मेन मेन चीज़ें जो हैं वो याद रहें। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन इज़ स्वास्थ्य के महत्व को समझाएं। इसमें आपको स्वास्थ्य के महत्व को समझाना है। तो सबसे पहला है दीर्घायु।
अब क्या है कि स्वस्थ जीवन शैली से व्यक्ति के स्वास्थ्य के गिरने का जो स्तर होता है वो कम हो जाता है। मतलब यदि आप स्वस्थ जीवन शैली व्यतीत कर रहे हैं तो आपका जो स्वास्थ्य है वो कहीं ना कहीं बढ़ेगा, आपका जो स्वास्थ्य लेवल है वो बढ़ेगा, ना कि गिरेगा। इससे क्या होता है, इसके कारण जो व्यक्ति होता है, व्यक्ति के बूढ़े होने की जो प्रक्रिया होती है वो धीमी पड़ जाती है और बीमारियों का जो खतरा है वो कम हो जाता है। और जो आपकी, जब आप जानते हैं जब आपकी आपको बीमारियाँ नहीं होंगी, आपके बूढ़े होने की जो प्रक्रिया है वो जब धीमी पड़ जाएगी तो आप एक दीर्घायु को प्राप्त कर लेंगे। तो पहला इसका है दीर्घायु, ठीक है। उसके बाद है मानसिक स्वास्थ्य में सुधार। तो मानसिक स्वास्थ्य में सुधार मतलब आप जब स्वस्थ होते हैं तो आपने देखा होगा कि आप जब आप फिज़िकली और मेंटली जब स्वस्थ होते हैं तो आप किसी काम को बहुत अच्छे से कर पाते हैं, ठीक है। तो मानसिक रूप से स्वस्थ होना मनुष्य के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि आप फिज़िकली फ़िट तो हैं बट अगर आप मेंटली फ़िट नहीं हैं तो ये काफ़ी एक चिंताजनक विषय होता है। तो जो अगर आप स्वस्थ रहेंगे तो इसका एक महत्व क्या है कि आप मानसिक रूप से स्वस्थ रहेंगे, आप सही डिसीजंस ले सकते हैं, आप अपने कार्य में प्रगति कर सकते हैं। उसके बाद है रोगों से बचाव। तो जो स्वस्थ जीवन शैली होती है उसे शरीर के अतिरिक्त जो चर्बी है, जो प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, वो कम हो जाती हैं। और इसके फलस्वरूप क्या होता है कि हृदय संबंधी जो प्रॉब्लम्स हैं या अन्य अंगों से संबंधित जो प्रॉब्लम्स हैं उनका खतरा कम हो जाता है और आपका जो ऑक्सीजन लेवल है, जो उसका प्रवाह है, वो कहीं ना कहीं अच्छा हो जाता है। उसके बाद है स्वास्थ्य पर होने वाले खर्चे को कम करता है। अब आप जब शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से स्वस्थ रहेंगे तो उस पर होने वाला जो खर्चा है वो कहीं ना कहीं तो कम होगा, क्योंकि अगर आप बीमारियों से ग्रस्त हैं, यदि आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप वो सारा धन जो है वो उन प्रॉब्लम्स में लगा रहे हैं उनको ठीक होने में। परंतु आप एक यदि हेल्दी लाइफस्टाइल या स्वस्थ जीवन शैली व्यतीत करते हैं तो आप अपने धन को सेव कर सकते हैं, उसको किसी और जगह पे लगा सकते हैं। इसलिए कहते हैं जो शरीर है वो एक मंदिर है। आप लोग हेल्दी से हेल्दी लाइफस्टाइल स्पेंड करिए ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो। एंड इतने सारे आप महत्व तो देख ही रहे हैं कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, तो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो आप लोग अपने स्वास्थ्य के प्रति, अपने शरीर के प्रति जागरूक रहें। उसके बाद question number eight, question number eight है शारीरिक पुष्टि के घटक। शारीरिक पुष्टि की यदि हम बात करें तो हमने पहले इसके बारे में डिस्कस कर लिया है। अगर घटकों की बात करें तो इसके पांच घटक हैं। सबसे पहला है शक्ति। शक्ति का मतलब होता है किसी प्रतिरोध का सामना सामना करने की जो मांसपेशियों की जो योग्यता होती है उसको शक्ति कहते हैं।
मतलब जो मांसपेशियां हैं वो किसी प्रतिरोध को आ, किस प्रकार से उसका सामना करती हैं और सामना करने की जो योग्यता होती है उसे हम शक्ति कहते हैं। दूसरा इसका घटक है गति। गति जो है वो कम से कम समय में अधिक से अधिक दूरी तय करने की क्षमता को हम गति कहते हैं। मतलब कम से कम समय में आपको अधिक से अधिक दूरी तय करनी है। तीसरा है सहन क्षमता, मतलब किसी शारीरिक क्रिया को लंबी अवधि तक जारी रखने की जो शारीरिक योग्यता होती है उसे हम सहन क्षमता कहते हैं। चौथा है लचक यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी। तो किसी व्यक्ति के शरीर के जो जोड़ होते हैं उनकी जोड़ों की जो गतियां होती हैं उनके विस्तार को हम लचक कहते हैं। मतलब जोड़ कितना ज़्यादा आपने देखा हो जोड़ की जो गति है वो कितना विस्तार कर सकती है उसे हम लचक कहते हैं। उसके बाद है समन्वय और समन्वय या तालमेल संबंधी योग्यताएं। फिर अगला क्वेश्चन है आपका स्वास्थ्य को बढ़ावा देने में पारंपरिक खेलों और क्षेत्रीय खेलों की भूमिका। तो सबसे पहला आएगा शारीरिक योग्यता में सुधार, ठीक है। उसके बाद सामाजिक सुयोग्यता में सुधार करते हैं, बौद्धिक सुयोग्यता में सुधार करते हैं और भावनात्मक सुयोग्यता में सुधार। मतलब स्वास्थ्य को आप अगर कोई स्वास्थ्य को बढ़ावा देने वाले पारंपरिक खेल है, कोई भी आप गेम ले लो, तो सबसे पहले आप फिजिकली फिट रहते हैं। दूसरा आप सोशली, जो सोशली देखा जाए तो आप वो भी वेलनेस, सोशली वेलनेस भी रहते हैं। उसके बाद जब आप किसी क्रिया को, किसी फिज़िकल एक्टिविटी को करते हो तो आप मानसिक तौर पर भी सुयोग्य रहते हैं। और भावनात्मक रूप से जब आप मानसिक शारीरिक रूप से स्वस्थ हैं तो भावनात्मक भावनाओं पे तो अपने आप ही आपका कंट्रोल हो जाएगा। तो उससे ही जुड़ा क्या है, भावनात्मक सुयोग्यता में आपका सुधार होता है। इस प्रकार से आपके चैप्टर नंबर फाइव के मोस्ट Important questions मैंने कवर करा दिए हैं। आप लोग इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कुछ डिफ़िकल्टी है, कोई कन्फ्यूज़न है, यू कैन आस्क मी, ठीक है। और कोई डाउट है तो भी आप पूछ सकते हैं। इसी के साथ मैं मिलती हूँ आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।